हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। ये है मेरे हाथ में मेरी Apple Watch Series 10 46 mm jet black colour में जीपीएस प्लस सेलुलर वाली। पिछले कुछ दिनों से मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो अपना एक्सपीरियंस भी आपके शेयर करूंगा। और मैं देखना चाहता था किस तरीके की वॉच बनाई है, क्या बनाई है। सिर्फ Specs रीड करके मैं आपको नहीं बताना चाहता था, थोड़ा सा यूजेज एक्सपीरियंस भी इसके अंदर मैं अपना बताऊंगा कि नया जो ये स्लिम केस इन्होंने बनाया हुआ है, अब तक का स्लिमेस्ट और सबसे बड़ा Display, ये यूज करने में कैसा है और इसका एक्सपीरियंस कैसा रहता है, थोड़ा बहुत मैं आपके साथ ये भी शेयर करूंगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको डिसअपॉइंट करूंगा और मैं इसका जो Unboxing एक्सपीरियंस है वो आपको नहीं बताऊंगा। तो ये एप्पल वॉच का बॉक्स हमारे पास है और इसका Unboxing मैंने शूट करके रखा है, वो भी आप देख लीजिए। तो ये है दोस्तों Apple Watch Series 10 का बॉक्स। यहाँ पे सेम वही एप्पल वॉच का बॉक्स है, एप्पल लोगो वॉच बना हुआ है। यहाँ पे बैक साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है Apple Watch Series 10 46 mm jet black, जो कि इसका कलर है। इस साइड पे आपको इसका प्राइस देखने मिलेगा 59,900, क्योंकि ये एल्यूमिनियम में top of the line variant है। बॉक्स को ओपन करने के लिए यहाँ पे ये दो टैब जो है आप पुल कर लीजिए और उसके बाद ये बॉक्स इस तरीके से ओपन हो जाता है। अंदर बहुत सारे अलग अलग एप्पल वॉचेस और उनके वॉच बैंड्स आपको प्रिंटेड नजर आएंगे। यहाँ पे दो बॉक्सेस है, जो एक बॉक्स है यहाँ पे उसके अंदर हमारी वॉच है और यहाँ पे बॉक्स को ओपन करते हैं। यहाँ पे ये स्लीव के अंदर हमारी वॉच काफी सेफली रखी हुई है, इसको पुश आउट करते हैं और ये है हमारी series 10 in jet black colour. इसके बाद यहाँ पे ये जो दूसरा डॉक्यूमेंट जैसा आपको नजर आ रहा है, ये पेपर को उठाएंगे तो यहाँ पे आपको इसका फास्ट चार्जर देखने मिलेगा, जो कि है एक ब्रेडेड टाइप सी केबल के साथ। अब देखते हैं हम इसका स्ट्रैप। तो यहाँ पे जो स्ट्रैप हमको मिला है इस वॉच के साथ वो है एक स्पोर्ट्स लूप। इस बॉक्स के बैक पे देखेंगे तो कार्बन न्यूट्रल भी लिखा है, जो एप्पल का गोल है 2030 तक का। इसको ओपन करने के लिए इसके बॉटम में जो सील मिलती है इसको ब्रेक करना है और इस बॉक्स को या इस एनवेलप को ओपन करना है। यहाँ पे हमारा वॉच स्ट्रैप या स्पोर्ट्स लूप जो है वो रखा हुआ है, इसको पुल आउट करते हैं और इसको खींच कर बाहर निकाल देते हैं और इसको अपनी वॉच पे लगाते हैं, जो कि बहुत ही ईजी है। आपको बस यहाँ पे इसको वॉच में स्लाइड इन करना है और आपकी वॉच है रेडी टू यूज। लेकिन रेडी टू यूज होने के पहले इसको Setup भी करना पड़ता है। तो Setup करने के लिए हमको हमारा जो आईफोन है इसके नजदीक लेके आना है। ऑटोमेटिकली आपके आईफोन पे पॉपअप आ जाएगा जहां पे वॉच को Setup करने का ऑप्शन रहेगा। वॉच पे एक एनिमेशन आएगा जो अपने आईफोन से आपको स्कैन कर लेना है और उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट करते चले जाना है। Setup as a new Apple Watch मैं यहाँ पे कर देता हूँ और यहाँ पे आपकी एप्पल वॉच जो है एक एक स्टेप फॉलो करते करते आप क्विकली दो मिनट में Setup कर लेंगे। अब यहाँ पे वॉच की Design, Build क्वालिटी, looks की बात करें तो वॉच जो है ये बनी है कंप्लीटली एल्यूमिनियम के केसिंग के साथ और यहाँ पे इसके अंदर टाइटेनियम का भी ऑप्शन आपको देखने मिलता है। लेकिन यहाँ पे जो मैं बात करना चाहता हूँ इसमें वो इसके लुक के बारे में है, जो कि आ रहा है इसके जेट ब्लैक कलर की वजह से, जो हमको पहले देखने मिला था एप्पल के आईफोन 7 के अंदर। स्लिम होने की वजह से इसका जो पहनने का एक्सपीरियंस है वो बहुत ज्यादा एनहांस हो गया और मुझे काफी मजा आ रहा है इसको पहनने में, इसको पहनकर वॉक करने या वर्कआउट करने में। और स्लिम होने की वजह से ये वॉच कहीं आसानी से लगती नहीं है, डैमेज नहीं होती है। केस के साइज की बात करें तो देखिए ये 46 mm का केस है, दूसरा एक 42 mm वाला केस आता है। मेरे हाथ के हिसाब से 46 mm जो है ये बोलता हूं मैं एकदम परफेक्ट है। 42 mm मैं प्रेफर नहीं करूंगा, हाथ के साइज के हिसाब से भी नहीं और Display के साइज के हिसाब से भी नहीं, क्योंकि 42 mm केस के अंदर Display का साइज भी छोटा हो जाता है। Apple Watch Series 10 50 मीटर तक वाटर रेजिस्टेंट है, बिंदास आप पानी में लेके जाइए। एक स्विम प्रूफ वॉच है, स्विमिंग भी इससे आप कर सकते हैं। और इसमें जो डेप्थ सेंसर है, जो डेप्थ गेज है, वो 6 मीटर तक आपको डेप्थ भी बता देगा। इसके Display के ऊपर जो ग्लास है ये आयोनेक्स ग्लास है, जो कि इतना मैं उसका फैन नहीं हूँ। मुझे सफायर क्रिस्टल ज्यादा पसंद है, जो मेरी वॉच अल्ट्रा 2 में उसमें स्क्रैचेस इजीली नहीं आते। आयोनिक्स के साथ मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है उसमें स्क्रैच इजीली आ जाते हैं। तो एक वॉच का स्क्रीन प्रोटेक्टर आप लेंगे तो ज्यादा बेटर है आपके लिए। बाकी अभी तक कोई वॉच पे स्क्रैच आया नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया वॉच इतनी पतली है कि हाथ पे पहनने पे कहीं ज्यादा टच वगैरह नहीं होती, तो इसकी वजह से कोई स्क्रैच नहीं आया। Wearing comfort की अगर बात करें दोस्तों तो बहुत ही कंफर्टेबल टू वेयर है। एप्पल वॉच जो है one of the most comfortable watches है इन द वर्ल्ड. मैं वॉच अल्ट्रा भी पहनता हूँ, मेरे पास दूसरे एप्पल वॉचेस भी है, सीरीज 9 भी है, सीरीज 7 भी है, सीरीज 8 भी है, लेकिन Apple Watch Series 10 का जो कंफर्ट है वो ज्यादा लगता है मुझे उनके मुकाबले, हल्के फॉर्म फैक्ट्री वजह से। बाकी स्ट्रैप वगैरह तो बहुत ही हाई क्वालिटी का है, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं आएगी, बहुत स्टाइलिश भी है वॉच। और एप्पल वॉच का स्ट्रैप का इकोसिस्टम तो बहुत बड़ा है, एप्पल के खुद के भी स्ट्रैप्स आप ले सकते हैं थर्ड पार्टी में भी। वॉच के राइट हैंड साइड पे आपको ये डिजिटल क्राउन मिलता है जो कि फंक्शनल है, रोटेटिंग है, प्रेस कर सकते हो, इसमें हैप्टिक फीडबैक है। उसके नीचे आपको एक और बटन मिलता है जिसे वॉच को ऑन ऑफ कर सकते हो, वॉच का कंट्रोल सेंटर ओपन कर सकते हो, और दोनों के बीच में मिलता है आपको एक माइक्रोफोन जो कि एक वॉइस आइसोलेशन माइक है, ताकि वॉच से आप अगर बात करें किसी से फोन कॉल पे तो एकदम क्लियर आवाज सुनाई दे। उसके ऑपोजिट साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्पीकर्स मिलते हैं इसके, और इसकी स्पीकर्स जो है काफी लाउड है। और वॉच अल्ट्रा 2 और इस वॉच के जो स्पीकर्स है इस पे आप सॉन्ग्स भी सुन सकते हैं, वीडियोस देखते हैं तो वो वीडियो की आवाज भी उस पर आ जाएगी, और कॉलिंग तो अच्छी होती है। अब Display की बात करते हैं इस वॉच के, तो यहाँ पे आपको जो Display है अब तक का सबसे बड़ा Display देखने मिल रहा है। ये वॉच अल्ट्रा 2 के Display से भी एवर सो स्लाइटली बड़ा है। इस वजह से आपको बहुत ही आसानी होती है, कुछ भी आप टाइप कर रहे हो इस पे, अगर आप कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर रहे हो बहुत ही ईजी है और सारा कुछ जो है आपको क्लियर नजर आता है। इस वजह से भी मैंने 46 mm चूज किया यहाँ पे। ये एक ऑलवेज ऑन Display है और ये एक रेटिना Display है, LTPO 3 Display है, वाइड एंगल ओलेड भी है इसके अंदर टेक्नोलॉजी। तो अगर आप एक एंगल से Display को देखेंगे तब भी ये Display क्लियर दिखता है, और पुरानी वॉचेस से इस एंगल में ये 40% ब्राइटर भी है। 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस है इसके अंदर, जो कि वॉच अल्ट्रा 2 के मुकाबले तो कम है, उसमें 3000 निट्स है, लेकिन आउटडोर में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको, एकदम क्लियर विजिबिलिटी है इसके अंदर। और मिनिमम ब्राइटनेस भी इसकी जो है वो 1 निट्स तक जा सकती है, तो एकदम अंधेरे में आप यूज करो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं। और Display की क्वालिटी इतनी अच्छी है और इतना क्लियर Display है कि यहाँ पे आपको सारा टेक्स्ट एकदम क्लियर नजर आएगा। और इसकी जो पिक्सल डेंसिटी है वो है 326 ppi, और Display जो है ये एज टू एज Display है, तो यहाँ पे आप जो कोई भी कंटेंट व्यू करेंगे या फोटोज देखेंगे या कुछ भी करेंगे आपको बड़ा मजा आएगा, ऐसा लगेगा पूरा Display Display इस वॉच के अंदर। Apple Watch Series 10 के अंदर आपको out of the box Watch OS 10 देखने मिलता है। अब ये Watch OS 10 के जितने भी फीचर्स है ये मैं आपको एक वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे फिर से मैं आपको एक्सप्लेन थोड़ा सा कर देता हूँ। Watch OS 10 के अंदर अगर आप ऊपर से नीचे स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपके जितने भी नोटिफिकेशन है फोन वाले वो सब यहाँ पे आपको दिखाते रहेगा, वॉच के भी दिखाएगा। अगर आप बॉटम से ऊपर स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको जो स्मार्ट स्टैक्स है वो सब देखने मिलेंगे, जिसमें आपके फोटोज है, जिसमें आपके एक्टिविटी है, जिसमें आपका वेदर है, ये सब आपको यहाँ पे नजर आएगा। लेफ्ट और राइट पे स्वाइप करने पे यहाँ पे कुछ नहीं होता है। जो दो बटन दिए हुए हैं इसमें एक है डिजिटल क्राउन, इसको प्रेस करेंगे तो आप जाएंगे इसके मेन्यू में, मेन्यू में स्क्रोल करेंगे, इसी से इस तरीके से आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आप जो दूसरा बटन है इसको प्रेस करेंगे तो आपका कंट्रोल सेंटर ओपन हो जाएगा, जिसमें आप वाईफाई और बाकी सारे जो चीज़ें होती है जैसे आईफोन में होती है वो सब यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो। डिजिटल क्राउन को क्विकली डबल प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपके रिसेंट एप्लीकेशंस ओपन हो जाते हैं और यहाँ से आप स्क्रॉल करके कोई भी एप्लीकेशन में डायरेक्टली जा सकते हो। और मेन्यू में आपको दो टाइप के मेन्यूज मिल जाते हैं, एक है ये लिस्ट व्यू और दूसरा यहाँ पे नीचे देखने मिलता है वो है ग्रिड व्यू। देखने में ग्रिड व्यू जो है काफी अच्छा और खूबसूरत लगता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा नेविगेशन मुझे डिफिकल्ट लगता है। मतलब कोई भी एप्लीकेशन डायरेक्टली अगर खोलना है तो यहाँ पे लिस्ट व्यू जो है उसके लिए मुझे बेटर लगता है, तो मैं इसीलिए इसको लिस्ट व्यू के ऊपर ही रखता हूँ। Watch OS 11 के अंदर आपको डबल टैप का फीचर भी मिलता है इस वॉच के ऊपर, जो कि स्मार्ट स्टैक्स के साथ साथ सभी एप्लीकेशन के अंदर, सभी मेन्यूज के अंदर काम करता आपको नजर आएगा। और कोई भी एप्लीकेशन आप ओपन करेंगे तो वहां पे भी वो काम करता है, कॉल पिकअप और एंड के भी काम आता है। स्पेसिफिकेशंस भी इस वॉच के जो है टॉप नॉच है, लेटेस्ट वॉच है, तो यहाँ पे सारा कुछ आपको लेटेस्ट मिलेगा। तो एप्पल का जो लेटेस्ट एस टेन सिप है, एस I P बोलता है एप्पल इसको, एस टेन चिप बोल दीजिए आप, तो ये इसके अंदर आपको देखने मिलता है। और सिक्सटी फोर जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, तो देख सकते हैं आप कितने सारे ऐप्स मैंने इसके अंदर रखे हुए हैं। आप चाहे तो सॉन्ग्स, फोटोज वगैरह सब कुछ स्टोर करके रख सकते हो। Sensors इस वॉच के अंदर बहुत सारे इन्होंने दिए हैं और ये Sensors जो है बहुत ही हाई क्वालिटी के और एक्यूरेट Sensors है। यहाँ पे पूरी लिस्ट है Sensors की, आप ये Sensors की लिस्ट पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाए कितने सारे Sensors है। यहाँ पे ईसीजी आप ले सकते हो, इस पे एसपीओ टू कैलकुलेट कर सकते हो, हार्ट रेट मॉनिटरिंग है, टेम्परेचर सेंसर है, वाटर टेम्परेचर सेंसर है, बहुत कुछ है इसके अंदर। Health Features की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे सबसे पहला जो और अच्छा है Health फीचर जो आपकी हेल्थ अच्छी मेंटेन करने में हेल्प करेगा वो है एक्टिविटी। एक्टिविटी के अंदर आपके जो डेली कैलोरीज जितने बर्न किए आपने वो दिखाएगा, एक्सरसाइज दिखाता है और यहाँ पे कितने घंटे आप खड़े थे और कितने स्टेप्स आपने लिए, ये सारी चीजें आपको दिखाएगा। सभी एप्पल वॉचेस में कॉमन है। उसके बाद आपको यहाँ पे एसपीओ टू का ऑप्शन मिलता है, ब्लड ऑक्सीजन लेवल आपका ये वॉच जो है ये कैलकुलेट कर सकती है और आप इसको बस रिस्ट पे पहनिए और ये आपको कैलकुलेट करके बता देगी। लेडीज के लिए यहाँ पे साइकिल ट्रैकिंग भी है और इसी से आप अपना ओव्यूलेशन वगैरह भी कैलकुलेट कर सकते हो। ये एक वॉच के अंदर आपको ईसीजी भी देखने मिलता है, अपना ईसीजी निकाल के इसकी जो रिपोर्ट है अपने आईफोन के जरिए से आप अपने डॉक्टर को एक्सपोर्ट कर सकते हैं इन केस ऑफ इमरजेंसी। आपको twenty four seven heart rate monitoring भी इस वॉच के अंदर देखने मिल जाती है और आपको लो और हाई हार्ट रेट नोटिफिकेशन देता है, इरेगुलर रिदम नोटिफिकेशन देता है, तो काफी एडवांस यहाँ पे हार्ट रेट सेंसर इन्होंने इसमें इस्तेमाल किया है। अपने मेडिकेशन भी इसमें आप लॉक कर सकते हो और आपकी जो भी मेडिकेशन आप ले रहे हो वो लेने के बाद यहाँ पे आपने उसको लिया है नहीं लिया है यहीं से एंटर कर सकते हैं, तो सब रिकॉर्ड भी मेंटेन रहेगा आपका। फिर आपको माइंडफुलनेस ऐप देखने मिलता है, इसके अंदर आपका स्टेट ऑफ माइंड क्या है ये पूरा आप लॉग इन कर सकते हो। आपको इसमें ब्रीदिंग का ऑप्शन मिलता है, रिफ्लेक्ट का ऑप्शन मिलता है, आप अपनी ब्रीदिंग वगैरह सारी चीजें इंप्रूव कर सकते हो और बेटर तरीके से इसकी मदद से मेडिटेट भी कर सकते हो। फिर आपको नॉइज ऐप मिलता है। अभी यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ ये डेसिबल्स में बताएगा आपको। देखिए यहाँ पे बता रहा है कि अभी लाउड है, बहुत ज्यादा लाउड जब साउंड आता है तो आपको नोटिफिकेशन भी मिलता है इसके ऊपर कि बहुत ज्यादा लाउड साउंड आ रहा है जो आपके कानों के लिए अच्छा नहीं है। स्लीप एपनिया डिटेक्शन भी इस वॉच के अंदर आपको मिलता है, लेकिन इंडिया में अभी फिलहाल ये काम नहीं कर रहा, आगे जाके आएगा। और यहाँ पे आपको कंप्लीट स्लीप ट्रैकिंग देखने मिल जाती है। अब स्लीप ट्रैकिंग के अंदर क्या कुछ है बताता हूँ मैं आपको। तो आपका यहाँ पे पूरा एनालिसिस मिलता है, पूरा स्लीप डेटा मिलता है, आपका अवेक टाइम, आपका आर ई एम, कोर और डीप स्लीप का टाइम, टाइम अस्लीप कितना था, टाइम इन बेड कितना था, वो सब आपको बताएगा। स्लीप ड्यूरेशन भी यहाँ पे आपको बताएगा। और ये लास्ट 14 डेज का मेरा डेटा है। बेड टाइम और वेकअप टाइम भी आप इसमें सेट करके रख सकते हो, उसमें ऑटोमेटिकली वो आपकी स्लीप भी ट्रैक करेगा और आपका अलार्म भी सेट करेगा। वाइटल्स करके एप्लीकेशन भी है जो Watch OS 10 में है और एप्पल वॉच अल्ट्रा 2 में भी आपको देखने मिलेगा। इसमें और दो रातें मुझे ये वॉच पहन के सोना है। एक्चुअली मैं रात में वॉच पहन के सोना भूल जाता हूँ, तो इस वजह से मैं अभी तक ये वाइटल्स ऐप का जो ये पूरे सेवन नाइट्स का डेटा है ये पूरा नहीं कर पाया, लेकिन ये करेंगे तो इसमें और भी इंसाइट्स हमको देखने मिलेंगे। स्पोर्ट्स या वर्कआउट मोड्स की बात करते हैं तो यहाँ पे वर्कआउट में लेके चलता हूँ। यहाँ पे देखिए जितने भी एडवांस और बेसिक स्पोर्ट्स और वर्कआउट मोड्स है सब मिलेंगे। ट्रेडिशनल स्ट्रेंथ ट्रेनिंग मिलेगा, आउटडोर वॉक आपको मिलेगा, indoor walk, outdoor run, indoor run, outdoor cycling, indoor cycling, pool swim, open water swim, multi sport triathlon ये भी आपको देखने मिलता है, हाइकिंग और इलेक्ट्रिकल और स्टेयर स्टेपर जो भी आपके पास मशीन है, इंडोर रोइंग है, सब कुछ आपको इसमें देखने मिलेगा। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर वो वर्कआउट नहीं है तो यहाँ से आप उसको ऐड भी कर सकते हैं। वर्कआउट ट्रैकिंग इसकी मुझे बहुत पसंद है, इसलिए अपने वर्कआउट के लिए मैं एप्पल वॉच का ही इस्तेमाल करता हूँ। अब तक अल्ट्रा 2 इस्तेमाल कर रहा था, अभी मैं फिलहाल ये वॉच ही इस्तेमाल कर रहा हूँ। टाइड्स ऐप भी यहाँ पे एक नया एप्लीकेशन आया है। महाराष्ट्र का एक बीच है जिसका नाम मैंने यहाँ पे डाला हुआ है और इसके पूरे यहाँ पे डेटा बताएगा कि कितने बजे टाइड जो है हाई टाइड रहेगा, लो टाइड रहेगा। और यहाँ पे देख सकते हो संडे का, मंडे का सब कुछ बता रहा है। तो अगर आप समंदर में जाते हो या समंदर के आसपास रहते हो या बीचेस पे जाना बहुत पसंद करते हो, सर्फिंग करना है आपको, तो ये आपको पूरा रिजल्ट यहाँ पे देगा। और ये इंडिया का बीच है, इंडिया के बीचेस भी आप इस पे चेक कर सकते हैं। इतने नहीं, आपको बहुत सारे एप्लीकेशन, चाहे एप्पल के खुद के एप्लीकेशन हो या थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, ये सारे कुछ यहाँ पे इस वॉच के अंदर देखने मिल जाएंगे। और जैसे एप्पल वॉचेस आपके आईफोन का कैमरा वगैरह भी सपोर्ट करती है, तो रिमोट कैमरा आप जो है अपने वॉच से ही अपने आईफोन का इस्तेमाल कर सकते हैं और वॉच से ही आप फोटो भी क्लिक कर सकते हैं। ये सभी एप्पल वॉचेस के अंदर आता है। बस यहाँ पे ये जो एक्स्ट्रा फीचर्स होते हैं वॉचेस के अंदर वो मैं आपको बता रहा हूँ। और ये जो फोटो अभी मैंने लिया है इस वॉच से अपने फोन के कैमरा से, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। एप्पल वॉच का एप्लीकेशन ये भी बता देता हूँ, हालांकि एप्पल वॉच यूजर्स को पता है, लेकिन जो फर्स्ट टाइम एप्पल वॉच लेने का सोच रहे हैं उनको पता नहीं होता, तो यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे आपकी सारी एप्पल वॉच होती है, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक मेरी वॉच अल्ट्रा 2 है और अभी ये फिलहाल सीरीज 10 में इस्तेमाल कर रहा हूँ। यहाँ पे इसके वॉच फेसेस होते हैं, यहाँ पे नोटिफिकेशन आप मैनेज कर सकते हो, स्मार्ट स्टैक में आपको क्या देखना है क्या नहीं वो देख सकते हो, ऐप व्यू आप देख सकते हो, मतलब उसमें सेट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको पूरा आईफोन का मेन्यू ही इसके अंदर देखने मिल जाता है। तो यहाँ पे कौन सा एप्लीकेशन आपको वॉच पे चाहिए, कौन सा नहीं चाहिए, उसकी इंडिविजुअल सेटिंग सब आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। समझो ये जो इनवॉइस, इसका कुछ काम नहीं है, तो यहाँ से इसको आप ऑफ कर दीजिए और ये आपकी वॉच पे आप दिखाएगा नहीं, तो यहाँ से आप क्लटर हटा सकते हैं। फेस गैलरी आपको मिलती है, इसमें सारे लेटेस्ट वॉच फेसेस आपको मिल जाएंगे और ये न्यू वॉच फेसेस आपकी लेटेस्ट वॉचेस के लिए होते हैं। बाद में एक्टिविटी का वॉच फेस है, आर्टिस्ट वाला वॉच फेस है, एस्ट्रोनॉमी है और ऐसे ही बहुत सारे वॉच फेसेस है इस एप्लीकेशन के अंदर। इसके बाद यहाँ पे डिस्कवर करके दिया हुआ है, जिसमें आप इसके टिप्स एंड ट्रिक्स देख सकते हो और भी बहुत सारे जो फीचर्स है इसके अंदर उस पर रिलेटेड टिप्स आप हासिल कर सकते हैं। एप्पल वॉच ऐप के साथ साथ एक्टिविटी वाला भी ऐप होता है, जिसके अंदर आपके वर्कआउट्स वगैरह पूरे रिकॉर्ड किए जाते हैं, ज्यादा डिटेल्स आपको मिलेंगे। स्टेप कितना आप चले हो वो भी बताएगा आपको, आपने वर्कआउट सेशन जो है कौन से किए हैं, उसमें आपका हार्ट रेट क्या था, उसमें आपका एफर्ट क्या था, उसमें आपने किस एरिया में जो है इस वर्कआउट को किया है, कि आप किसके साथ इसको शेयर करें नहीं कर रहे, वो भी आपको दिखाएगा। और आप चाहे तो किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर रहा हूँ, उनका वर्कआउट मुझे दिखा रहा है, मेरा वर्कआउट उनको दिखा रहा है। वॉच की Battery की बात करते हैं और इसीलिए मुझे ये वॉच जो है यूज भी करी थी। एप्पल बोलता है कि इसमें जो है आपको 18 आवर्स तक की Battery लाइफ देखने मिलती है, लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस था वो उससे बेटर था। कैसे? क्योंकि मैंने इसको कल चार्ज किया था, सुबह, और फुल चार्ज करने के बाद इसको मैंने जब यूज किया तो आज शाम में, ये वीडियो बना रहा हूं मैं आज, और आज शाम में चार पांच बजे के आसपास भी 24% Battery इसकी थी। ऐसा कैसे हुआ? क्योंकि वॉच को देखिए मैंने यूज तो किया कल से आज तक, लेकिन मैंने इस पे जो है वर्कआउट मोड्स का इस्तेमाल नहीं किया, थोड़े सेंसर जो है कम इस्तेमाल हुए। तो इस तरीके से अगर आप यूज करते हो, वर्कआउट वगैरह नहीं करते हो, तो आपकी वॉच जो है एक से ज्यादा दिन चल जाएगी। जैसे एप्पल वॉच अल्ट्रा 2 चलती है, लेकिन एप्पल वॉच अल्ट्रा 2 जो है ये Sports mode इस्तेमाल करने के बावजूद चलती है, उतनी नहीं चलेगी। लेकिन Sports mode अगर आप इस्तेमाल करेंगे तब भी ये फुल डे की Battery लाइफ आपको दे सकती है, मतलब 24 आवर्स नहीं, लेकिन जब आप सुबह उठेंगे उसके बाद से आप यूज करेंगे तो रात में सोने जाने तक आपको ईजिली Battery लाइफ इसमें अच्छी देखने मिलेगी। ये एक Battery लाइफ ही एक चीज है जो कि वॉच अल्ट्रा की तरफ मुझे थोड़ा इंक्लाइन करती है, अदरवाइज ये वॉच जो है मुझे बहुत प्यारी लगी पहनने में और यूज करने में। Display भी इसका बहुत प्यारा है। और रही बात चार्जिंग की, तो इसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है, जो इसके साथ केबल आती है उससे आप फास्ट चार्ज इसको कर सकते हैं। प्राइसिंग एंड अवेलेबिलिटी की बात करें तो दोस्तों देखिए एक सब जगह पे अवेलेबल है, एप्पल के रीसेलर्स पे, एप्पल के स्टोर पे, एप्पल इंडिया के वेबसाइट पे, ऑथराइज रीसेलर्स के पास से आप ले सकते हो और Amazon फ्लिपकार्ट से भी आप ले सकते हो। यहाँ पे यूट्यूब शॉपिंग का आपको लिंक आ रहा होगा, वहां से भी आप परचेस कर सकते हो, आपको जेन्युइन प्रोडक्ट ही देखने मिलेगा। और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक्स दे दिया हूं, वहां से आप परचेस करना चाहे तो कर सकते हैं। इसमें जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, दो मॉडल्स बेसिकली साइज के हिसाब से आते हैं, एक 42 mm और एक 46 mm। 42 mm में और 46 mm में जीपीएस भी आता है और जीपीएस प्लस सेलुलर भी आता है। ये सेलुलर वॉच है। सेलुलर वॉच का फायदा ये है कि अगर आपका फोन आपने घर पे रख दिया, वॉक पे चले गए, मॉर्निंग वॉक पे, तभी आपके घर वाले आपके फोन पे कॉल करेंगे तो वॉच पे आपका कॉल आ जाएगा, चाहे फोन कहीं भी रखा हो, कितने भी किलोमीटर दूर हो, क्योंकि वॉच पे एक ई सिम आप Setup कर सकते हो, सेलुलर प्लान Setup कर सकते हो और वो फ्री ऑफ कॉस्ट है इंडिया। बस ये है कि जियो प्रीपेड के साथ उसको फ्री देता है और एयरटेल पोस्टपेड के साथ। और रही बात स्टार्टिंग प्राइस की, तो 46,900 ये 42 mm वाली का प्राइस है और 49,900 जो है ये 46 mm वाली का प्राइस है फॉर जीपीएस वर्जन। जो सेल्यूलर वाली है मेरी ये 59,900 की है। कौन सी लेना चाहिए, सेल्यूलर या सिर्फ जीपीएस? तो सेल्यूलर लेंगे तो बेटर है। Apple Watch Series 10 ये उन लोगों के लिए बहुत बड़ा अपग्रेड नहीं होगा जो सीरीज 9 से सीरीज 10 पे आना चाह रहे हैं या सीरीज 8 से, लेकिन उससे पुरानी कोई एप्पल वॉच है आपके पास तो डेफिनेटली आप इसको कंसिडर कर सकते हो। और ये बहुत ही अच्छी एप्पल वॉच मुझे लगी, इसका Display, इसका जो साइज है, इसका फॉर्म फैक्टर है, इसकी जो लाइटनेस है वो मुझे बहुत प्यारी लगी। आपको कैसी लगी Apple Watch Series 10 मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। और यहाँ से आप शॉपिंग करना जो कर सकते हैं इस वॉच को या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक से। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.